नमस्कार मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे होटेल और रेश्टारेंट जैसी सोया चिल्ली आपको मेरी वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक कीजे शेर कीजे और आप अगर मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो चलिए होटेल और रेश्टोरेंट जैसी सोया चिली हम घर में बहुत ही आसानी से बनाते है यह हमने सोया चंक लिये है इसको सोया वड़ी भी बोलते है सोया चिली बनाने के लिए हमें बड़ी वाली सोया वड़ी ही लेनी है कड़ाई में पानी गरम करेंगे पानी अच्छे से गरम होने के बाद में उसमें हम सोया वड़ी डाल देंगे चम्मच के मदद से वड़ी को पानी में अच्छे से डुबो लेंगे पानी में एक उबालाने के बाद में हम ग्यास बंद कर देंगे और वड़ी को हम 15 मिनिट ऐसे ही छोड़ देंगे सोया चंग को दो बार पानी से अच्छे से वाश कर लेंगे और वड़ी को दबा के हम उसके अंदर का पानी निकाल लेंगे इस तरह सोया चंक की उपर हम थोड़ा सा नमक उपर से डाल देंगे थोड़ी सी लाल मिर्च उपर से भुरका लेंगे सोया चंक में हम दो चमच कॉर्ण फ्लोर डाल देंगे सोया चंग की हम कॉर्ण फ्लोर से कोटिंग कर लेंगे कॉर्ण फ्लोर को हातों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और सोया चंग को हम अच्छे से कोटिंग कर लेंगे कड़ाई में तेल गरम करेंगे तेल गरम होने के बाद ये कोटिंग की हुई सोय चंग हम ये तेल में डाल देंगे जितनी जग़ एड़ेस होंगी उतने हम ये सोय चंग के कड़ाई में डाल देंगे सोय चंग हलका सा फ्राय होने के बाद हम चम्मच की मदद से इसको पलट लेंगे दिरे दिरे इसको पलट लेंगे और दूसरे भी भाग से हम फ्राय कर लेंगे सोय चंग को हम चम्मस से हिलाते हुए फ्राय कर लेंगे ये सोय चंग अभी अच्छे से फ्राय हो चुके है देख सकते हैं आप अभी हम इनको निकाल लेंगे कार्म फ्लोर के कोटिंग से ये सोया चंग अच्चे से क्रिस्पी बने है कुरकुरे बने है मैंने ये आधा प्याज, पाच्चे हरी मिर्च और एक शिमला मिर्च लिए है ये प्याज को हम मोटा मोटा काटेंगे देख सकते हैं इस तर हम दो भाग करेंगे और इस तरह हम इसको ये मोटा ही रखेंगे हरी मिर्च को भी हम मोटा ही काटेंगे शिमला मिर्च के भी हम मोटे तुकडे ही करेंगे कढ़ाई में एक चम्मच तेल गरम करेंगे उसमें हम जीरा डालेंगे जीरा तड़कने के बाद बारिक कटा हुआ प्याज डाल देंगे चम्मस से हिला के हलका सा फ्राय कर लेंगे बारिक या अधरक लसन डाल देंगे और उसको भी हलका सा फ्राय कर लेंगे हरी मिर्ची डाल देंगे उसे भी हलका सा फ्राय कर लेंगे शिमला मिर्च और प्याज डाल देंगे और उसको भी हल्का सा फ्राइ कर लेंगे सबजियों को ज्यादा पकाना नहीं है उसमें रेट चिली सॉस डालना है ग्यास का फ्लेम तेज ही रखना है एक चमच सोया सॉस डालना है और चमच से मिक्स कर लेना है एक चमच टोमेटो सौस डलना है एक चमच वाइट वीनिगर डालेंगे और थोड़ा सा पानी डाल कर सभी सौसेस को हम थोड़ा सा पका लेंगे चमच से हिलाते रहेंगे अभी हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसमें हम कॉर्ण फ्लोर का थोड़ा सा घोल डाल देंगे इसे हम चम्मस से हिलाते हुए पका लेंगे कॉर्ण फ्लोर के घोल से ये मिश्रन गाड़ा हो जाता है चम्मस से हिलाते रहेंगे और इसको पका लेंगे अभी हम इसमें फ्राइ की हुई सोय चंग डाल देंगे और इसको हम चम्मस से अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आपके पास में हरा पैज होगा तो आप इसमें डाल सकते हो ये देखिए ये हमारी सोय चिल्ली बनके तयार हो चुकी है अभी हम गास बंद कर देंगे ये देखिए फ्रेंड्स होटेल और रेश्टोरेंट जैसी हमारी ये सोय चिल्ली बनके तयार हो चुकी है फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक कीजे शेयर कीजे और सब्सक्राइब कीजे थैंक यू